हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। थोड़ा सा लेट हो गया बट एनालिसिस आपको मिलेगा यहाँ पे chsl 2021 का। ठीक है, कल फाइनल एग्जाम था, उम्मीद करता हूँ सभी लोगों ने अच्छा ही दिया होगा। एनालिसिस में आप लोगों का डेटा आ गया, उसके बेसिस पे हम डिस्कस कर रहे होंगे कि Easy shift कौन सी है, hard shift कौन सी है, ठीक है, क्या एक्सपेक्टेड safe score हो सकता है, साथ ही साथ कि आंसर की कब आएगी, टीयर 2 एग्जाम कब होगा आपका, टीयर 1 का रिजल्ट SSC कब तक डिक्लेयर कर सकता है पिछले साल के को देखते हुए, ये सारी चीज़ों पर डिस्कशन होगा। वैकेंसीज भी देख लेंगे, पोस्टल असिस्टेंट, सोर्टिंग असिस्टेंट की स्टेट वाइज 2021 की chsl की वैकेंसीज कितनी है, एक्सपेक्टेड टोटल वैकेंसीज कितनी हो सकती हैं, पिछले साल की क्या कट ऑफ थी, इस बार ट्रेंड्स किस तरीके से चल रहे हैं। ठीक है, तो बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस छोटी सी वीडियो के अंदर। ठीक है, और जो क्यूरियोसिटी है आपकी वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। टीयर 1 के आंसर की SSC का जो ट्रेंड चल रहा है, 10 से 12 दिन के अंदर आंसर की SSC दे रहा है सभी exams की, तो आप मान के चलें 20 से 25 जून के बीच में आपको आंसर की मिल जाएगी। आंसर की आते ही टेलीग्राम चैनल पे आपको PDFs मिल जाएंगी। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए टेलीग्राम एप्लीकेशन पे आप @rb_s search करेंगे तो आपको एक ग्रुप मिलेगा जिसमें 2,54,000 कुछ लोग जुड़े होंगे। ठीक है, उसमें ज्वाइन कर लेना। SSC exams की सब सारी प्रीवियस ईयर PDFs आपको वहाँ पे मिल जाएंगी प्रैक्टिस के लिए, और जो भी अपडेट्स होते हैं वो वहीं पे मिलते हैं। रिजल्ट की बात करें, पिछले बार 2.5 महीने में रिजल्ट आया था, इस बार 3 महीने तक मेरे ख्याल से क्या पता लग जाए रिजल्ट आते आते। तो जैसे कि Selection Post एग्जामिनेशन था, मार्च मिड तक हुआ था, अभी तक उसका रिजल्ट नहीं आया, तो अभी उसका आएगा। फिर chsl का आते आते आप मान के चलें अगस्त एंड या फिर सितंबर के अंदर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। और जो टीयर 2 है आपका वो लगभग नवंबर में होगा। तो टीयर 2 आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है। ठीक है, टीयर 1 के मार्क्स 200 में से हैं, टीयर 2 के 100 नंबर में से होंगे। टीयर 2 के लिए एक डिटेल्ड वीडियो मैं डाल दूंगा, बाकी चैनल पर सर्च करेंगे, पहले भी डली हुई होगी कोई ना कोई वीडियो, तो वो देख लेंगे आप। ठीक है, टीयर 3 स्किल टेस्ट जो होता है उसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो भी कुछ दिन पहले ही बनाई थी, तो वो सभी लोग देख लें। टाइपिंग अगर सीखनी है तो अभी से टाइपिंग की प्रैक्टिस थोड़ी थोड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। मैथ्स की कंप्लीट तैयारी के लिए RBE application install करेंगे, PDFs के लिए भी RBE application chapter wise, और मॉक्स तो आप दे ही रहे होंगे। तो आपका MTS examination, selection post, phase 9 examination, head constable, ministerial और बहुत सारे exams SSC के आते रहेंगे। तो मॉक टेस्ट सीरीज जो मैं रिकमेंड करता हूँ वो टेस्ट बुक की आप ट्राई कर सकते हैं। RB10 code use करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ पे SSC के सभी exams के लिए मॉक टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, रेलवे exams के लिए और बैंक exams के लिए, और बाकी जो भी छोटे मोटे exams आते रहते हैं उनकी भी टेस्ट सीरीज यहाँ पे मिल जाती है। एक बार आपने प्लान ले लिया तो एक साल तक जितने भी मॉक्स अवेलेबल हैं वो सारे के सारे आप दे सकते हैं सभी exams के एक ही प्लान के अंदर। RB10 code use करके एक साल का प्लान 360 रुपये का है। ठीक है, तो यहाँ पे एनालिसिस अच्छा मिल जाता है आपको, अपनी प्रिपरेशन के बारे में पता चलता रहता है, आपकी तैयारी कैसे चल रही है। तो एक मॉक टेस्ट सीरीज आपके पास होनी ही चाहिए तैयारी करते टाइम, राइट। अब हम chsl की बात करते हैं। सर्वे में जो मेरे पास डेटा आया था वो आया था 7910 एस्पिरेंट्स का। ठीक है, कैटेगरी वाइज कितने कितने परसेंट एस्पिरेंट्स थे वो देख लो। अभी कैटेगरी वाइज से ज़्यादा हमें मतलब नहीं है। ठीक है, टोटल जो हमारा एग्जाम हुआ था वो 42 शिफ्ट्स में कराया गया। लास्ट ईयर जो एग्जाम था वो 36 शिफ्ट्स में था। ठीक है, तो इस बार ज़्यादा शिफ्ट्स में एग्जाम कराया गया। ऑल्दो जिन लोगों ने फॉर्म भरा था ज़्यादा फर्क नहीं है पिछले साल और इस साल में।
अगर मैं बात करता हूँ chsl 2020 की वैकेंसीज हमारे पास टोटल थी 4726, जिसमें पोस्टल असिस्टेंट सोर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसीज थी हमारे पास 3181, ठीक है। chsl 2019 की देखूंगा, पोस्टल असिस्टेंट सोर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसीज 3491 थी, टोटल वैकेंसीज 4755 थी। तो लगभग 47 की रेंज में चल रही है, 4700, ठीक है, 4700 समथिंग। इस बार देखता हूँ पोस्टल असिस्टेंट सोर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसीज आप देख सकते हैं स्टेट वाइज कितनी है, और हमारे पास 3340 है, ठीक है, जो कि इन दोनों के बीच में है, ठीक है, इससे थोड़ी सी कम, इससे थोड़ी सी ज़्यादा। तो मैं मान के चल रहा हूँ जो ओवरऑल फाइनल वैकेंसी आएंगी वो भी हमारी 4700 समथिंग ही आएंगी। हो सकता है वो 4500 रह जाएँ और हो सकता है वो 5000 पहुँच जाएँ। तो ये रेंज हमारी वैकेंसी की chsl की रहेगी इस बार। आगे बढ़ते हैं। ये पिछले साल की कट ऑफ है, अनरिजर्व कैटेगरी की 141.88 मार्क्स गई थी, OBC category की 139.46। इस तरीके से आप सारे कैटेगरीज की कट ऑफ देख सकते हैं। लास्ट में जब मैं आपको थोड़ा सा safe score के बारे में आइडिया दूंगा तो OBC और अनरिजर्व कैटेगरी का दूंगा, बाकी आप SC ST other categories का थोड़ा सा डिफरेंस के हिसाब से चेक कर लेना, ठीक है, वो डिफरेंस निकाल लेना मार्क्स का, लगभग वैसे ही कुछ रहेगा। chsl 2020 के अंदर इतने लाख लोगों ने फॉर्म भरा था, ठीक है, 11.58 लाख लोग ही अपीयर हुए थे, मतलब 30% अटेंडेंस थी, बहुत कम अटेंडेंस थी chsl 2020 की पे। इसके पीछे रीजन ये था, जब एग्जाम चल रहा था एकदम कोविड की सेकंड वेव आ गई थी, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने अपना एग्जाम स्किप कर दिया था। अगर फॉर्म भरने की बात करूँ तो इस बार थोड़े से ही ज़्यादा, मतलब लगभग आप देखेंगे 63-68 हज़ार ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भरा है, 68,000 ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भरा है। एग्जाम देने जो लोग गए होंगे वो इससे थोड़ा सा ज़्यादा नंबर होगा, हो सकता है मेरे पास 15 लाख या 14 लाख के आसपास लोग एग्जाम देने गए हों, ठीक है, इस बार, राइट। इस बार काफ़ी लोगों का फॉर्म भी रिजेक्ट हुआ है, 1-1.5 लाख लोग तो ऐसे ही होंगे जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ होगा। इसके लिए RTI लगाई दी गई है, जैसे ही RTI का रिप्लाई आएगा तो मैं आप लोग शेयर कर दूंगा अटेंडेंस क्या रही, फाइनल एनालिसिस उसके बाद हो पाएगा कट ऑफ का भी, ठीक है। वैकेंसीज के बारे में अभी डिटेल में कोई आइडिया नहीं है, लगभग पिछले साल जैसे ही रहेगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं एनालिसिस पे, ठीक है। यहाँ पे ये 1 लिखा हुआ है, मतलब hardest shift based on the score जो लोगों ने सर्वे में पार्टिसिपेट किया उनके, और 42 क्या होगी हमारी ईजीएस्ट नंबर की शिफ्ट। जैसे आप देखते हैं अगर सभी शिफ्ट्स को कंपेयर करूँ मैं 42 शिफ्ट को, तो सबसे जो ईजीएस्ट शिफ्ट आ रही है वो 26 मई की शिफ्ट 1 आ रही है। इसमें जो मेरे पास डेटा था 208 लोगों का था, आफ्टर करेक्शन काफ़ी लोगों का डेटा मैंने हटाया भी है, राइट। तो हमारे पास टोटल अटैम्प्ट्स एवरेज में लोग इसमें 85 कर रहे थे, जिसमें करेक्ट अटैम्प्ट्स क्या रहे थे 74.16, और अप्रॉक्सीमेट जो मार्क्स बन रहे थे इस शिफ्ट में 143 के आसपास बन रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे 143 ये ईजीएस शिफ्ट में लोग कह रहे हैं अटैम्प्ट्स के बेसिस पे। जब फाइनली मार्क्स आएंगे तो जनरली होता क्या है, हमारे पास जो एवरेज स्कोर अटैम्प्ट्स के बेसिस पे आता है उसमें 8 नंबर कम लोगों का स्कोर रहता है, ठीक है। तो हो सकता है इसमें जो एवरेज स्कोर निकल के आए वो 136 समथिंग कुछ आएगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे 7 नंबर घटाए। ईजीएस शिफ्ट में लोग जितना एक्सपेक्ट करते हैं लगभग उसके आसपास थोड़ा पहुंच जाते हैं। हार्डेस्ट शिफ्ट में एक्सपेक्ट करेंगे मान लो 120, ठीक है, आएंगे उनके यहाँ पे 108 नंबर। तो हार्डेस्ट शिफ्ट में गलतियाँ ज़्यादा होती हैं, सिली मिस्टेक्स भी ज़्यादा होती हैं, Easy shift में सिली मिस्टेक्स भी थोड़ी कम होती हैं, ठीक। तो ये गैप बढ़ता रहता है, हार्डेस्ट शिफ्ट में गैप ज़्यादा होता है, Easy shift में कम होता है। तो फिर भी मैं अप्रॉक्सीमेटली मान लेता हूँ इस शिफ्ट में हो सकता है लगभग इतने कुछ लोग एवरेज में स्कोर करें आफ्टर आंसर की, जो अभी इसमें सर्वे में इतना कह रहे हैं एवरेज में। ऐसी बाकी शिफ्ट्स का आप देखते रहो किस शिफ्ट में एवरेज में कितना जा रहा है। यहाँ पे 24 मई से हमारा एग्जाम स्टार्ट हुआ था, फर्स्ट शिफ्ट में 135.2 एवरेज में कह रहे हैं, सेकंड शिफ्ट है वो ईजीएस्ट गई है 141.80, फिर ये तो ये 140 की लाइन वाली ईजियर है, ईजियर साइड है, और बाकी 131 हमारा क्या है हार्डेस्ट शिफ्ट में गया है। ये हार्डेस्ट शिफ्ट जो सर्वे के हिसाब से आ रही है वो 3 जून की शिफ्ट 2 आ रही है, ठीक है। ये हार्डेस्ट है। ऐसी दूसरे नंबर की हार्डेस्ट जो हमें दिख रही है वो 1 जून की शिफ्ट 2, ऐसी तीसरे नंबर की, चौथे नंबर की जो भी आप देखेंगे स्टार्टिंग की ये मान के चलो 4-5 ईजियर साइड हो गई, 4-5 हमारी हार्ड साइड होगी, बाकी मिडल में पड़ेंगी। अगर मैं गैप देखता हूँ ये 137.3, 131.34 है और ये 143 है, तो लगभग हमारे पास जो गैप है वो 11.7 नंबर का दिख रहा है, राइट। तो बहुत ज़्यादा गैप नहीं है, तो लेवल मेंटेन्ड था, ऐसा नहीं हुआ कि बहुत ज़्यादा कोई शिफ्ट मुश्किल आ गई या बहुत ज़्यादा कोई शिफ्ट ईजी आ गई, ठीक है। तो पेपर का लेवल मेंटेन्ड है और उसके पीछे मेन रीजन ये भी है कि एनालिसिस नहीं कराया जाता एग्जाम के बीच में। पहले क्या होता था, एक शिफ्ट में एक पर्टिकुलर टाइप का क्वेश्चन आया। अभी मैं आपको cgl 2021 tier 1 के भी क्वेश्चंस करा रहा हूँ, तो आप देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं बिल्कुल सेम डिजिट के साथ रिपीट करते हैं, लास्ट में हल्का सा चेंज कर देते हैं। और पहले क्या होता था, एनालिसिस शिफ्ट 1 का किसी ने करा दिया, शिफ्ट 2 में बिल्कुल सेम क्वेश्चन आ गया विद सेम वैल्यूज, बस लास्ट में थोड़ा सा चेंज कर देंगे, तो आधे लोगों को आधा ही आंसर पहले से ही पता होता था मैथ्स का, ठीक है। उससे जो पेपर का लेवल था अगली शिफ्ट का वो ईजी बन जाता था, ऑल दो क्वेश्चंस का लेवल सेम होता था, लेकिन जो लोग अटेम्प्ट कर रहे थे उनके लिए सेकंड शिफ्ट ईजी हो जाती थी, तो अनड्यू एडवांटेज मिलता था। एनालिसिस बंद है तो इससे थोड़ा फायदा ये है कि सेम लेवल के पेपर बनाए जाते हैं, तो फाइनली लेवल सेम ही रहता है, राइट। तो लेवल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे आपको हर एक शिफ्ट में डिफरेंस देखने को मिलेगा। अगर मैं एवरेज की बात करूँ सभी शिफ्ट्स का मिला के, तो एवरेज नंबर ऑफ अटैम्प्ट जो लोगों के रहे हैं वो 84.9 रहे हैं। ये एवरेज नहीं है, सॉरी, यहाँ पे आपका ये है, ठीक। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये सबसे हार्डेस्ट शिफ्ट है हमारी, फिर उसके बाद सेकंड नंबर की, थर्ड नंबर की, फोर्थ नंबर की, इस तरीके से हमारी हार्डेस्ट शिफ्ट चल रही है, ठीक। और सबसे ईजीएस्ट शिफ्ट हमारी देखो ये लास्ट की है, कुछ ईजीएस्ट साइड रहेंगी शिफ्ट्स, ये वाली सारी हमारी हार्ड शिफ्ट रहेंगी कुछ, और बीच में हमारी मिडल शिफ्ट्स, ठीक है। तो अभी एग्जैक्टली ये नंबर शिफ्ट थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा, हो सकता है जब आंसर किया ये वाली शिफ्ट मेरी यहाँ पे पहुँच जाए और ये वाली शिफ्ट यहाँ पे, क्योंकि इनमें गैप ज़्यादा नहीं है, ठीक है, 2-3 नंबर का गैप है, तो ये आपस में इंटरचेंज हो सकती हैं सारी की सारी, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि ये वाली शिफ्ट मेरी यहाँ पे पहुँच जाए और ये वाली वहाँ पे पहुँच जाए, ठीक। तो थोड़ा बहुत बदलाव आएगा, एक दो शिफ्ट हैं जो बिल्कुल ही अब्रप्टली बिहेव करेंगी जैसे ही आंसर किया जाएगी उसके बाद, और फाइनल नॉर्मलाइजेशन जब हो जाएगा उसके बाद जब हम एनालिसिस करेंगे तो उसमें भी थोड़ा बहुत बदलाव देखने को मिलेगा।
अगर मैं मार्क्स देखता हूँ, यहाँ पे हमारे पास शिफ्ट लिखी हुई है सीक्वेंस के अंदर, आप देख सकते हैं एवरेज में लोगों ने कितना कितना स्कोर किया है सर्वे में। जैसे मैथ्स में देखेंगे आप 40.35 फर्स्ट शिफ्ट में, आपके यहाँ पे रीजनिंग के मार्क्स हैं, ये जीके के मार्क्स हैं और ये इंग्लिश के मार्क्स हैं। सभी शिफ्ट्स का आप कंपेयर कर सकते हैं। ये वाला इंग्लिश का यहाँ से मत देखो, अभी यहाँ पे थोड़ा सा एरर हो गया, तो नेक्स्ट स्लाइड जब आएगी ना इंग्लिश के इंडिविजुअल दिखाऊंगा तो वहाँ पे कंपेयर कर लेना। बाकी सेक्शंस का आप देख सकते हैं। जीके में अगर मैं ओवरऑल देखता हूँ, जो लोगों का एवरेज स्कोर जा रहा है वो 15.18 आ रहा है सारी शिफ्ट में मिला के। आपका रीजनिंग में 42.48, मैथ्स में 41.46, ठीक है। तो इससे ये चीज़ समझ आती है कि जीके तो अनएक्सपेक्टेड है ही, लेकिन यहाँ पे मैथ्स कंपेरेटिवली ईजी है और रीजनिंग भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं आई है CHSL के अंदर, ठीक। अगर मैं आगे बात करता हूँ, ये हमारे पास डेटा है, ये इंग्लिश का है। शिफ्ट वाइज लोगों ने कितना अटैम्प्ट करा, उन्होंने कितना कहा कि एवरेज में करेक्ट अटैम्प्ट होगा, और फाइनली इंग्लिश के मार्क्स उनके लगभग कितने बन रहे हैं। आप देखेंगे यहाँ पे अगर मैं ये हमारा क्या दे रखा है, ये हार्डेस्ट शिफ्ट है और ये ईजीएस्ट शिफ्ट है इंग्लिश के हिसाब से। तो अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो गैप ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 4 नंबर का गैप है, ठीक है। तो काफ़ी हद तक लेवल मेंटेन रहा है इंग्लिश का। कुछ लोगों ने पर्सनली बात जब मुझसे करी तो उन्होंने बताया कि इंग्लिश का लेवल हार्ड लग रहा है इस बार, ठीक है। तो इंग्लिश का थोड़ा सा लेवल बढ़ा है CHSL के अंदर। एवरेज स्कोर आप देखेंगे यहाँ पे सभी शिफ्ट का मिला के इंग्लिश का 38.32 गया है, जबकि हमारा मैथ्स और रीजनिंग का इससे क्या जा रहा है, एवरेज स्कोर ज़्यादा जा रहा है। जबकि जनरली होता क्या है कि मैथ्स का एवरेज स्कोर सबसे कम रहता है, मैथ्स का और रीजनिंग, जीके का सबसे कम है, उसके बाद मैथ्स या रीजनिंग होती है, उसके बाद इंग्लिश का हाई जा रहा था काफ़ी टाइम से एवरेज स्कोर, लेकिन इस बार इंग्लिश का कम गया है मैथ्स और रीजनिंग के कंपेरिजन में। ऐसे ही आप यहाँ पे देख सकते हैं मैथ्स का, आप देखेंगे जो हार्डेस्ट शिफ्ट है उसमें 37.29 और ईजीएस्ट शिफ्ट है उसमें 45 एवरेज में लोग बता रहे हैं। तो यहाँ पे गैप हमें 8 नंबर का देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये भी अगर देखो हार्डेस्ट शिफ्ट में भी अगर एवरेज में लोग इतना कर रहे हैं तो इसका मतलब मैथ्स आसान पूछी गई है। हमने CHSL 2019 का जब मैंने एनालिसिस किया था आफ्टर आंसर के, तो उसमें लोगों का 6 शिफ्ट ऐसी थी जिसमें लोगों का एवरेज स्कोर लगभग 20 नंबर आ रहा था 50 में से, ठीक है। वो 4-5 शिफ्ट मैंने सोल्व भी कराई थी आपको यूट्यूब पे, ठीक है। तो इतने मुश्किल पेपर भी आ चुके हैं CHSL में, लेकिन इस बार एवरेज स्कोर 37.29 है, तो मतलब मैथ्स में डरने वाला काम नहीं है, ज़्यादा कोई मुश्किल चीज़ें नहीं पूछी गई हैं। कुछ एक आध शिफ्ट ऐसी बीच में आई होंगी या कुछ क्वेश्चंस सारी शिफ्ट में मिला के 42 शिफ्ट में 1050 मैथ्स के क्वेश्चन आए, तो मुश्किल से आपको वहाँ पे 20 से 30 क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो मुश्किल होंगे, ठीक है। बाकी कंपेरेटिवली ईजियर साइड रहेंगे, ठीक है। जो मेंस की तैयारी कर रहे हैं मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ, जो बेसिक से तैयारी कर रहे हैं उन्हें तो सारे अटैम्प्ट करने हैं। जब आंसर क्या आ जाएगी तो उसकी चैप्टर वाइज PDFs आपको RB application पे जो पेड सब्सक्रिप्शन दे रखा है उन्हें मिल जाएंगी। अगर मैं बात करता हूँ रीजनिंग की, तो यहाँ पे जो हार्डेस्ट शिफ्ट है उसमें 39.21 और जो ईजीएस्ट शिफ्ट है उसमें 45.49 लोग बोल रहे हैं, तो यहाँ पे 6 नंबर का गैप है।
इसमें भी बहुत ज़्यादा वाइड गैप हमें देखने को नहीं मिला। जीके की बात करता हूँ, जो हार्डेस्ट है उसमें एवरेज में लोग कह रहे हैं 11.69 स्कोर किया है। जब मार्क्स आ जाएंगे पता चलेगा यही स्कोर हमारा 7 या 8 नंबर पे जाके रुक जाएगा जीके का, ठीक है। जीके में तुक्के बहुत लगते हैं। अगर मैं बात करता हूँ जो Easy shift बता रहे हैं उसमें 20 मार्क्स कह रहे हैं, ठीक है, तो एवरेज में 15 चल रहा है। जीके के क्या ही कहने SSC के। अगर मैं आगे बात करता हूँ एक्सपेक्टेड मतलब जिनके चांसेस रहेंगे कि वो टीयर 2 लिखेंगे, अगर आप इतना स्कोर कर पा रहे हो, अनरिजर्व कैटेगरी से शिफ्ट वाइज देख लो और ओबीसी कैटेगरी से शिफ्ट वाइज देख लो, एक सिर्फ रफ आइडिया, अगर आप इतना स्कोर कर पा रहे हो, ठीक है, तो मतलब आपके चांसेस होंगे आप टीयर 2 का पेपर लिख पाएंगे। पेपर लिख पाना और सिलेक्शन लेना में बहुत बड़ा गैप होता है। टीयर 1 को बाउंड्री पे क्लियर करके बहुत ही रेयर चांस होगा कि आप फाइनल मेरिट तक पहुंचेंगे, ठीक है। टीयर 1 की कट ऑफ से मैं रिकमेंड करता हूं कि आप 20 नंबर तक एक्स्ट्रा लेके चलें, खासतौर पर अनरिजर्व कैटेगरी में, ठीक है, और ओबीसी कैटेगरी में भी, तभी जाके आपके फाइनल सिलेक्शन के चांसेस बनते हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के ट्रेंड्स देखोगे तो ये चीज़ समझ पाओगे, ठीक है, क्योंकि अगर टीयर 3 का एवरेज स्कोर भी, मैं टीयर 2 का सॉरी एवरेज स्कोर भी 62 या 63 मान के चलूँ तो भी आपको लगभग इतना नंबर एक्स्ट्रा लाना पड़ेगा टीयर 1 में कट ऑफ से। जब आप इतना लाओगे तो आप बाउंड्री पे फाइनल मेरिट को क्लियर करोगे। देखो इसके पीछे मेन रीजन क्या है कि टीयर 1, मैं नेक्स्ट स्लाइड और दिखा देता हूँ, उसके बाद आगे रीजन बताता हूँ आपको। ये 31 मई तक की शिफ्ट है, उसके बाद यहाँ पे 1 जून से लेके 10 जून तक की शिफ्ट था। और ये रफ आइडिया, ये अभी नॉर्मलाइजेशन होगा, उसमें मार्क्स में उथल पुथल होगी बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो safe score थोड़ा बहुत आगे पीछे जरूर होगा, ±4 का भी हो सकता है, यहाँ पे 5 का भी हो सकता है अभी, क्योंकि अटैम्प्ट के बेसिस पे आंसर की आ जाएगी तो फिर गैप थोड़ा सा कम हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ, आप देखेंगे एग्जाम दिया कितने लोगों ने, लगभग 40 लाख लोग एलिजिबल थे एग्जाम देने के लिए जिन्होंने फॉर्म भरा। एग्जाम देने गए मान लो 14 लाख बच्चे, ठीक है। टीयर 1 को क्वालिफाई कितने लोग करेंगे, 45,000 बच्चे। वैकेंसी कितनी है हमारे पास, वैकेंसी है 4.7 के, ठीक है, 4700 वैकेंसीज हैं। तो आप देखेंगे जितने लोग टीयर 1 को क्वालिफाई करेंगे उसके 10% भी लोग ऐसे नहीं होंगे जो फाइनली सिलेक्ट होंगे, ठीक है। तो आप ये मान के चलें जो टॉप 5000 में है स्टार्टिंग में, मैं कह रहा हूँ जो टॉप 5000 में है, जो टीयर 1 में टॉप 5000 में है, उनके सिलेक्शन के चांसेस आज कंपेरेटिवली ज़्यादा होंगे और उसमें कैटेगरी का भी फिर पंगा है, ठीक है। यूआर कैटेगरी के लिए, एससी कैटेगरी के लिए, एसटी कैटेगरी के लिए सबका सिनेरियो अलग अलग चलता है। तो मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अभी जो टीयर 1 क्वालिफाई करेंगे उसके भी 10% लोगों का सिलेक्शन के चांसेस बनते हैं। इसलिए टीयर 1 की जो कट ऑफ आती है उससे हमें कोशिश करनी होती है कि 20 नंबर या मिनिमम ये भी होता है कि चलो 10-12 नंबर की एज यहाँ पे ले ली, टीयर 2 में किस्मत जोर मार गई, आपने बहुत अच्छा लिख दिया, आपकी राइटिंग स्किल्स बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, तो आपके 72 75 नंबर आ गए, तो भी आपके सिलेक्शन के चांसेस बन जाते हैं। लेकिन ऐसा बहुत ही रेयर होगा कि आप बिल्कुल ही बाउंड्री पे हो कि मैंने safe score बताया है वही जो कट ऑफ I आपके बिल्कुल कट ऑफ पे नंबर और फाइनल सिलेक्शन तक पहुंच जाओ, ऐसे चांसेस बहुत ही रेयर होते हैं, ठीक।
तो यही है। इससे ज़्यादा आपके जितना मैंने safe score मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, इससे ज़्यादा अगर आपके बन रहे हैं तो ऑब्वियसली आप थोड़ा टीयर 2 के लिए देख लें। टीयर 2 में बहुत ज़्यादा मेहनत तो नहीं करनी, फिर भी आप जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, या तो मैं वीडियो ले आऊँगा कोई, या पुरानी कोई मेरी वीडियो देख लेना, रफ आइडिया लग जाएगा किस किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रीवियस ईयर में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। तो उससे अपनी थोड़ी थोड़ी तैयारी करना स्टार्ट कर दो। कोई और एग्जाम आ रहा है आपका, उस पर फोकस करना स्टार्ट कर दो। जैसे cgl mains अगर आपको देना है, टीयर 1 आपको लगता है cgl का क्लियर हो जाएगा, तो cgl mains पे अब मेन फोकस आपका होना चाहिए, क्योंकि उसकी cgl tier 3 जब होगा तो उसका पैटर्न chsl tier 2 जैसा ही है बिल्कुल, तो उसकी तैयारी आसाद के साथ हो जाएगी आपकी, ठीक है। टाइपिंग का जैसे कि अगर आप करना चाहो, आपके बहुत अच्छा लग रहा है, आपको स्कोर की बहुत ज़्यादा आ जाएगा, तो आप टाइपिंग का थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं। वरना टीयर 1 के रिजल्ट आने के बाद भी आपके पास इनफ टाइम होगा कि आप टाइपिंग सीख सकते हैं, क्योंकि इसके बाद आपका टीयर 2 होगा, उसके 4 से 5 महीने बाद टीयर 2 का रिजल्ट आएगा, फिर उसके 1 से 2 महीने के बाद टाइपिंग होगा। तो मतलब टीयर 2 एग्जामिनेशन के बाद भी या टीयर 1 एग्जामिनेशन के रिजल्ट के बाद भी 6-7 महीने का टाइम आपको टाइपिंग के लिए मिल जाता है, तो टाइपिंग आप तब भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी अपना जो भी chsl हो गया है टीयर 1, इसे छोड़ के मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप आगे की सोचते रहें, आगे कौन सा एग्जामिनेशन आ रहा है उसकी तैयारी करें, खाली एक एग्जाम के भरोसे ना बैठें आज के टाइम में, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं। तो यही था इस वीडियो में, आप लोगों से यहीं विदा लेता हूँ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।